नमस्कार, welcome to career mantra 9.1। मैं ankit yadav आपके अपने youtube channel में आपका स्वागत करता हूं। थंबनेल देखकर आप समझ चुके होंगे कि आज की क्लास में हम उत्तर प्रदेश lekhpal के लिए चैप्टर नंबर 9 लेकर के आए हैं। ये सभी चैप्टर्स हम जो है इस बुक से कंप्लीट कर रहे हैं। इससे पहले हम चैप्टर 8 कंप्लीट कर चुके हैं। 8 चैप्टर तक हमने कंप्लीट कर लिया। अगर आपने अभी तक वो ना देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिए। ये जो बुक से हम कर रहे हैं इसमें हम 6000 प्रश्नों का महामैराथन चला रहे हैं। आज की क्लास में हम चैप्टर नंबर 9 उत्तर प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था पढ़ेंगे। ठीक है, तो इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं आपके लिए एक मोटिवेशनल कोटेशन पढ़ना चाहूँगा। देखिए कितनी सुंदर कोटेशन है। जिस मेहनत से तू आज भाग रहा है, जिस मेहनत से तू आज भाग रहा है, वही कल तुझे सफलता दिखाएगी। झोंक दे खुद को इस आग में, यही आग तुझे हीरा बनाएगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हीरे की तरह चमकने के लिए, समाज में अपना काम बनाने के लिए और lekhpal में अपनी एक सीट 100% पक्की करने के लिए आपको खुद ही मेहनत करने पड़ेगी पड़ेगी। ठीक है, तो मेरे साथ बने रहिए, मैं आपके साथ आपके लिए मेहनत करवाता रहूँगा। आपको ये पूरी बुक कंप्लीट कराऊंगा। 10 से 15 दिन में ये पूरी बुक कंप्लीट आपके हो जाएगी और आपके अंदर एक बहुत ही मोटिवेशनल मोटिव आएगा। ठीक है, आपके अंदर एक जोश आएगा कि हाँ, अरे वाह, मैंने तो एक बुक कंप्लीट कर ली, और आपको बहुत ईजीली तरीके से बुक कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए इसी के साथ हम क्वेश्चन को शुरू करते हैं। आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चलिए देखते हैं इस बुक में हमें क्या दे रखा है। इस चैप्टर में हमारा क्या है, 9 चैप्टर में। तो 9 चैप्टर में हमारा है ये ग्राम, ग्राम पंचायत है, तो इसको हम देखेंगे। थोड़ा हम बड़ा कर लेते हैं जिससे कि आपको क्लियरली विजिबल रहे। चलिए देखते हैं। ठीक है, पूरा चैप्टर क्या है, थ्योरेटिकल है, तो इसको हम पढ़ते हैं और समझाएंगे आपको। आधुनिक काल में सर्वप्रथम 1864, ठीक है, 1864 में ब्रिटिश भारतीय सरकार ने एक प्रस्ताव पारित कर स्थानीय स्वशासन को मान्यता प्रदान की। तो ठीक है, तो आपको ये याद रखना है, 1854 में ब्रिटिश ब्रिटिश ने जो है भारतीय स्वशासन को क्या दी थी, मान्यता दी थी। 1882 में, ठीक है, 1882 में लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन का प्रस्ताव पारित किया। संपूर्ण देश में तालुका बोर्ड, तालुका बोर्ड या उपखंड, उपखंड तथा जिला बोर्ड स्थापित करने का सुझाव दिया। ठीक है, लॉर्ड रिपन में। ठीक है, इस प्रस्ताव को भारत के में स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा, ठीक है, स्थानीय स्वशासन का क्या कहा गया, मैग्ना कार्टा कहा जाता है। ठीक है, यहाँ तो बात क्लियर हो गई होगी आप सभी को। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। गांधी जी ने ग्राम स्वराज, ग्राम स्वराज की अवधारणा को मूर्त रूप प्रदान करने हेतु भारतीय संविधान के नीति निर्देशक तत्वों के तहत अनुच्छेद 40, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद 40 के अंतर्गत राज्य को पंचायतों की स्थापना हेतु आवश्यक कदम उठाने के निर्देश दिए। अनुच्छेद 40 में उल्लेखित है कि राज्य ग्राम पंचायतों का गठन के लिए कदम उठाएगा तथा इन्हें और इन्हें इतने अधिकार और शक्ति प्रदान करेगा जितने, जितने से यह स्वायत्त शासन की इकाइयों के रूप में कार्य कर सकें। ठीक है, तो अनुच्छेद 40 इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बात क्लियर रखना। चलिए आगे देखते हैं हम लोग।
स्वतंत्रता के बाद उत्तर प्रदेश में पंचायतों के लिए उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस पास किया गया। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में ग्राम सभा की स्थापना की गई। किसकी स्थापना की गई? ग्राम सभाओं की स्थापना की गई। 1955 में पंचायतों के दूसरे चुनाव के बाद पंचायत अदालतों अदालतों का नाम न्याय पंचायत कर दिया गया। क्या कर दिया गया? न्याय पंचायत कर दिया गया। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में बलवंत राय मेहता की सिफारिश के आधार पर उत्तर प्रदेश क्षेत्र समिति एवं जिला परिषद अधिनियम 1961 पारित कर त्रिस्तरीय, कितने त्रिस्तरीय, त्रिस्तर याद रखने इंपॉर्टेंट है, ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला परिषद, ठीक है, ये तीन स्तर हैं, ठीक है। उन्नीस सौ बासठ आपको ये याद रखना है कि क्या आया था, बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश आई थी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, ठीक है। उन्नीस सौ बानवे, ठीक है, क्या उन्नीस सौ बानवे में पंचायतों को संवैधानिक दर्जा देने के उद्देश्य से संविधान में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत अनुसूची 11 और भाग 9 जोड़ा गया, ठीक है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ग्यारहवीं अनुसूची और नौवां भाग जोड़ दिया गया। अनुच्छेद 243 ए से लेकर के 243 ओ तक, ठीक है, ये सब जोड़े गए हैं। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुक्रम में उत्तर प्रदेश पंचायती विधि संशोधन, ठीक है, उत्तर प्रदेश पंचायती विधि संशोधन विधेयक उन्नीस सौ चौरानवे से राज्य में लागू हो गया, ठीक है। राज्य में कब लागू हुआ? उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। तेईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई। किसकी हुई? राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई। उन्नीस सौ पचानवे पंचायतों का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे समझते हैं चीज़ों को, ठीक है। यहाँ तक हो गया हमारा। अब देखते हैं क्या कह रहा है ग्यारहवीं अनुसूची। ग्यारहवीं अनुसूची में कुल उनतीस विषय हैं। कितने विषय हैं? उनतीस विषय। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है, जिन पर विधि बनाने की शक्तियां पंचायत को दी गई हैं। किसको दी गई हैं? पंचायतों को दी गई हैं, ठीक है। राज्य में ग्यारहवीं अनुसूची में उल्लेखित उनतीस विषयों में से सोलह विषय पंचायतों के हस्तांतरित हैं, ठीक है, हाथ में रहते हैं और बाकी के अन्य के हाथ में रहते हैं, ठीक है। ये बात हमें याद रखनी है। अब उत्तर प्रदेश में पंचायती राज्य प्रणाली, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में पंचायती राज प्रणाली तीन भागों में विभक्त है। कितने भागों में? तीन पार्ट्स में इसे डिवाइड किया गया है, ठीक है। देखते हैं कौन कौन से हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले है आपकी जिला पंचायत, ठीक है। कौन सी है आपकी? जिला पंचायत, ठीक है। इसमें क्या है, जिला स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था जिसे जिला पंचायत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जिला पंचायत कहा जाता है। यह पंचायती राज व्यवस्था का शीर्ष निकाय है। कैसा निकाय है? शीर्ष निकाय, जिला पंचायत, ठीक है। फिर इसके अध्यक्ष इसके अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव जिला पंचायतों के सदस्यों द्वारा किया जाता है। जिला पंचायत के सदस्यों का चुनाव जिले के वयस्क मतदाताओं द्वारा किया जाता है। जिला पंचायत का सचिव जिले का मुख्य विकास अधिकारी होता है। कौन होता है? जिले का मुख्य विकास अधिकारी होता है। ठीक है, अब बात करते हैं क्षेत्र पंचायत की। क्षेत्र पंचायत क्या होता है सेकंड नंबर पर, तो क्षेत्र पंचायत की बात करेंगे। त्रिस्तरीय व्यवस्था में द्वितीय स्तर पर क्षेत्र पंचायत की व्यवस्था होती है। प्रत्येक क्षेत्र पंचायत में एक प्रमुख और एक उप प्रमुख होता है। ठीक है, वहाँ एक, इसमें क्या होता है, एक प्रमुख होगा और एक उप प्रमुख होगा। प्रमुख और चुनाव, प्रमुख का चुनाव ग्राम सभा, ग्राम सभा द्वारा चुने गए क्षेत्र पंचायतों के सदस्यों द्वारा होता है। क्षेत्र पंचायत प्रमुखों के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव चुने जाने से एक वर्ष के भीतर नहीं लाया जा सकता। ठीक है, अगर उसे चुन लिया गया तो एक वर्ष के भीतर जो है अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकेगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इस पंचायत का सचिव खंड या प्रखंड या विकास अधिकारी ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर होता है। ठीक है, इसका प्रमुख कौन होगा? Block development officer. क्षेत्र पंचायत जिला पंचायत एवं ग्राम पंचायत के बीच की कड़ी होती है। जो बीच का क्षेत्र पंचायत है वो जिला पंचायत सबसे ऊपर वाला और सबसे नीचे वाला ग्राम पंचायत के बीच की क्या है, ये कड़ी है। ठीक है, लिंक है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं ग्राम पंचायत के बारे में। थर्ड नंबर पर हमारा क्या है, ग्राम पंचायत। ठीक है, तो पंचायती राज व्यवस्था के सबसे निम्नतम स्तर पर ग्राम पंचायत व्यवस्था होती है। इसका अध्यक्ष कौन होता है? प्रधान होता है। प्रधान का चुनाव ग्राम सभा के सभी सदस्य, सभी वयस्क मतदाताओं द्वारा किया जाता है। ग्राम पंचायत का सदस्य या प्रधान चुने जाने की न्यूनतम जो आयु होती है वो 21 वर्ष होती है। सदस्यों की संख्या जनसंख्या के आधार पर निर्धारित होती है। ठीक है, यहाँ तक बात हमें समझ ली है। अब बात करते हैं आगे की। जैसे क्या था, इसकी वर्ष में दो आम बैठकें होती है। कितनी बैठकें होती है? दो बैठकें होती है। दो बैठकों के बीच दो माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। प्रधान को हटाने से पूर्व पंद्रह दिन पहले सूचना देनी पड़ेगी। बैठक के लिए ग्राम सभा में कम से कम एक बटे तीन सदस्यों का होना अनिवार्य है। हटाने हेतु प्रस्ताव पारित होने के लिए उपस्थित एवं मतदाता करने के मतदाता करने वाले सदस्यों का दो बटा तीन बहुमत आवश्यक है। ठीक है, हटाने के लिए जो अगर प्रधान को हमें हटाना है तो कम से कम दो बटा तीन बहुमत जरूर चाहिए हमें, तभी हम उसे हटा पाएंगे। चलिए आगे देखते हैं हम आगे क्या क्या है इसमें। अब बात आती है नगर निकाय प्रणाली। क्या है? नगर निकाय प्रणाली। उत्तर प्रदेश में नगर स्वायत्त शासन प्रारंभ वर्ष 1916 में संयुक्त प्रांत टाउन एरिया अधिनियम 1916 पारित की पारित होने के साथ हुआ। इस अधिनियम के तहत नगर पालिका, नगर निगम और नगर पालिका परिषदें और अधिसूचित क्षेत्र समितियां स्थापित की गई हैं। चौहत्तर में संविधान, देखो तिहत्तर में क्या है पंचायत है, और चौहत्तर में क्या है आपका नगर निकाय है। ठीक है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा संविधान में बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई तथा भाग नौ ए जोड़ा गया। अनुच्छेद देखो ओ तक तो वहां तक था, ए से लेके ओ तक। अब ओ के बाद क्या आता है, ओ के बाद पी आता है, पी से लेके जेड जी तक जो है इसके अंदर है। ठीक है, नगर निकाय के अंदर है।
नगर निकाय या नगर पालिका को संविधान की बारहवीं अनुसूची में उल्लेखित अठारह विषयों की विधि की शक्ति प्रदान की गई है। कितने विषय हैं इसमें? अठारह विषय हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्रदेश में राज्यपाल द्वारा घोषित की गई नगर नगरीय क्षेत्रों में चार चार भागों में विभक्त किया गया है। अब देखिए, अगर दस लाख से अधिक आबादी होगी तो महानगरीय क्षेत्र या नगर निगम बोलेंगे। पाँच लाख से लेकर के दस लाख के नीचे होगी तो उसे बृहत नगरीय क्षेत्र या नगर निगम बोलेंगे। एक लाख से लेकर पाँच लाख के बीच होगी तो उसे लघु नगरीय क्षेत्र या नगर पालिका परिषद बोलेंगे। और पंद्रह हज़ार से लेकर एक लाख के बीच होगी तो उसे संक्रमणीय क्षेत्र या नगर पंचायत बोलेंगे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ तक बात समझ में आ गई, टेबल है, सिंपल है। अब देखिए, उत्तर प्रदेश स्वशासनीय सॉरी उत्तर प्रदेश स्थानीय स्वशासन कानून अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार संपूर्ण नगरीय क्षेत्र को तीन भागों में विभक्त किया गया। ठीक है, नगर निगम, नगर नगर पालिका परिषद और नगर पंचायत। ठीक है, ये बात हो गई। अब इसमें क्या क्या रहता है इसको देखेंगे। पहले सबसे पहले नगर निगम है, तो नगर निगम क्या होता है वो देखिए। नगर निगम दस लाख से अधिक आबादी वाले महानगरीय क्षेत्र में नगर निगम की स्थापना की जाती है। नगर निगम की रचना एक नगर प्रमुख, इसको क्या बोलते हैं, मेयर बोलते हैं। एक मेयर और एक उपमेयर और तीन प्रकार के, के सभासदों से मिलकर होती है। नगर प्रमुख का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। साथ ही दो वर्ष तक उसके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। जब तक उसके दो साल नहीं हो जाए तब तक उसे हटा नहीं सकते। सभासदों के सभासदों में तीन प्रकार के सभासद होते हैं, निर्वाचित, मनोनीत और पदेन। ठीक है, निर्वाचित, मनोनीत और पदेन। नगर निगम में निर्वाचित सदस्यों की संख्या साठ से कम और 110 से अधिक नहीं हो सकती। ठीक है, सात से नीचे नहीं होगी और 110 से ज़्यादा नहीं होगी। यहाँ तक बात आपको क्लियर होगी। आगे देखते हैं, नगर निगम का बजट। ठीक है, नगर निगम का बजट सचिव द्वारा तैयार किया जाता है। ठीक है, नगर पालिका परिषद क्या होता है, एक लाख या इससे अधिक किंतु पाँच लाख से कम आबादी वाले लघु उत्तरीय क्षेत्र में नगर पालिका परिषद होती है। ठीक है, पाँच लाख से कम और एक लाख से अधिक। ठीक है, तो नगर पालिका परिषद होती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इसमें नगर पालिका परिषद की रचना में एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष और तीन सदस्य होते हैं। ठीक है, इसके अध्यक्ष का चुनाव प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली पद्धति द्वारा होता है। नगर पालिका परिषद में लगभग पाँच समितियां होती हैं। नगर पालिका परिषद में निर्वाचित सदस्यों की संख्या 25 से 55 के बीच होती है। ठीक है, 25 से 55। अब बात आती है नगर पंचायत की। किसकी बात आती है? नगर पंचायत की। ठीक है, तो नगर पंचायत को देख लेते हैं हम लोग। नगर पंचायत के अंतर्गत एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और अन्य तीन सदस्य होते हैं। नगर पंचायत के अध्यक्ष का निर्वाचन प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली द्वारा होता है। कैसा? प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली द्वारा। निर्वाचित सदस्यों की संख्या 10 से कम तथा 24 से अधिक नहीं होनी चाहिए, 10 और 24 के बीच में।
नगर पंचायत में मनोनीत सदस्यों की संख्या दो या तीन होती है। मनोनीत सदस्य इसमें नगर पंचायत में कितने होते हैं? दो या तीन होते हैं। चलिए आगे समझते हैं क्या है हमारा। अब राज्य वित्त आयोग को पढ़ लेते हैं। राज्य वित्त आयोग क्या होता है? तो राज्य वित्त आयोग जो होता है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 आई के अनुसार राज्य वित्त आयोग का गठन पाँच, प्रत्येक पाँच वर्ष के लिए किया जाता है। उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की धारा बत्तीस का के प्रबंधों के अंतर्गत राज्यपाल प्रत्येक पाँच वर्ष पर राज्य वित्त आयोग का गठन करेगा। कौन इसका गठन करता है? राज्यपाल करता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। अब इसके कार्य देख लेते हैं, कार्य क्या क्या है इसके, ठीक है। तो कार्य देखती है। राज्य वित्त आयोग निम्नलिखित विषयों पर के संबंध में राज्यपाल को इसे अपनी सिफारिश देता है। क्या क्या देता है सुनिए। राज्य सरकार द्वारा लगाए गए करों, शुल्कों और अधिशुल्कों का राज्य में स्थित विभिन्न नगर निकायों तथा पंचायत राज संस्थाओं के बीच आवंटित राशि करता है, ठीक है। जो भी राशि आ रही है उसको राज्य वित्त आयोग करेगा। राज्य की संचित निधि से पंचायतों को सहायता प्रदान करेगा, बिल्कुल अच्छी बात है। पंचायतों के वित्तीय स्थिति के सुधार के लिए उपाय बताएगा कौन? राज्य वित्त आयोग बताएगा। कोई अन्य विषय जो राज्यपाल द्वारा पंचायतों के ठोस वित्तीय पोषण हेतु आयोग को निर्दिष्ट किया जाए, ठीक है, ये बताया जाएगा। आगे देखते हैं इसमें और क्या क्या है, ठीक है। वर्तमान में कुल विभाजित पूल का 60 परसेंट नगर निकायों को और 40 परसेंट पंचायती राज संस्थाओं को दिया जाएगा, ठीक है। नगर निगम में 60 परसेंट खर्चा होगा, 40 परसेंट पंचायती राज व्यवस्थाओं में। पंचायत राज संस्थाओं के कुल अंश में से 20 परसेंट जिला पंचायतों को, 10 परसेंट क्षेत्र पंचायतों को और 70 परसेंट ग्राम पंचायतों को दिए जाने हेतु निर्धारित किया गया, ठीक है। चलिए, ये तो रही आज की बात और आज की हमारी ये कंप्लीट क्लास हो गई है, ठीक है। इसमें आज की क्लास में हम इतना ही रखेंगे, ठीक है। आज की क्लास यहीं संपन्न होती है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कम से कम एक या दो लोगों को, अपने साथ के एक या दो लोगों को ज़रूर शेयर करनी है आपको ये वीडियो, ठीक है। आपके लिए हम लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, हमारी पूरी टीम मेहनत कर रही है, ठीक है। आने वाले समय में हम एक बुक और आपको कंप्लीट कराएंगे, तो इससे आपकी ये वाला जो gramin parivesh का पोर्शन है उसमें 25 क्वेश्चन जो आने हैं उसमें से मैं सोचता हूँ आप 20 क्रॉस नंबर लाएँ, ठीक है। देखिए रणनीति के साथ हम चलेंगे, ठीक है। तो अगर हम 20 नंबर इस gramin parivesh में ही ले आए तो एवरेज हमारा 20-20 का पोर्शन हम कवर करते चले जाएँ तो हमारा 80 क्रॉस हो जाए, और 80 क्रॉस में मैं सोचता हूँ कि आपको 100% जॉब मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ क्लास को संपन्न करते हैं यहीं पर। Thanks for watching video. Channel को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और शेयर करना है आपको, ठीक है। Thanks for watching video, take care, bye bye, धन्यवाद।